जय हिंद स्टूडेंट्स, आई होप कि आप सभी लोग स्वस्थ होंगे। आप सभी की प्रिपरेशन अच्छी चल रही होगी। MPPSC State Service 2021 का मेंस एग्जाम इन दिनों चल रहा है। आज जीएस थर्ड का पेपर था, तो चलिए देखते हैं कि किस टाइप के क्वेश्चंस पूछे गए थे। सबसे पहला क्वेश्चन है जिसमें कहा गया है कि इस प्रश्न में 30 अति लघुत्तरीय उप प्रश्न है। प्रत्येक प्रश्न के उत्तर हेतु आदर्श शब्द सीमा 10 शब्द या फिर एक पंक्ति होगी। सभी प्रश्न अनिवार्य हैं, कंपलसरी हैं और हर एक क्वेश्चन तीन-तीन नंबर के हैं। अब इसमें जो अति लघुत्तरीय उप प्रश्न है उनको देखते हैं। पहला क्वेश्चन है कि 0.6 सेंटीमीटर तरंग दैर्ध्य की एक तरंग वायु में उत्पन्न की जाती है और यह 300 मीटर पर सेकंड की चाल से भ्रमण करती है। क्या यह श्रव्य या सुने जाने योग्य है? दूसरा क्वेश्चन है, क्यूरी तापमान को परिभाषित करें। तीसरा क्वेश्चन है, स्थायी चुंबक बनाने में स्टील का उपयोग क्यों किया जाता है? चौथा क्वेश्चन है, रासायनिक बंध क्या है? पांचवा क्वेश्चन है, विरंजक चूर्ण का रासायनिक सूत्र लिखिए। छठवां क्वेश्चन है, जसद लेपन गैल्वेनाइजेशन क्या है? सातवां क्वेश्चन है, कोशिका को परिभाषित कीजिए। आठवां क्वेश्चन है, भोजन के प्रमुख घटक क्या हैं? नौवां क्वेश्चन है, पौधों पादपों में जड़ रोमों के प्रमुख कार्य क्या हैं? दसवां क्वेश्चन है कि फिशिंग या फिर ईमेल स्पूफिंग में क्या किया जाता है? ग्यारहवां क्वेश्चन है, एक ईमेल पते का सामान्य प्रारूप क्या होता है? बारहवां क्वेश्चन है, एंड्रॉयड, फेडोरा, विंडो और आईओएस किसके नाम है? तेरहवां क्वेश्चन है, समीकरण x equal to two y को a x plus b y plus c equal to zero के रूप में लिखिए और a, b तथा c का मान ज्ञात कीजिए। चौदहवां क्वेश्चन है, सेवन रूट फाइव को थ्री रूट फाइव से गुणा करें। पंद्रहवां क्वेश्चन है, एक वर्ग अंतराल के वर्ग चिन्ह ज्ञात करने का सूत्र क्या है? क्वेश्चन नंबर 16 है, योग की परिभाषा लिखें। क्वेश्चन नंबर 17 है, विश्व स्वास्थ्य संगठन डब्ल्यू एच ओ पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखें। क्वेश्चन नंबर 18 है, भारत सरकार ने आयुष विभाग में किन-किन चिकित्सा पद्धतियों का समायोजन किया है? क्वेश्चन नंबर 19 है, प्रगत प्रौद्योगिकी केंद्र कहाँ स्थापित है? किस वैज्ञानिक का नाम इससे जुड़ा हुआ है? क्वेश्चन नंबर 20 है, वैज्ञानिक प्रफुल्ल चंद्र राय का मुख्य योगदान क्या है? क्वेश्चन नंबर 21 है, भारत में रिमोट सेंसिंग का कार्य कब प्रारंभ हुआ? क्वेश्चन नंबर 22 है, कॉप 26 शिखर सम्मेलन के अनुसार भारत कब तक नेट जीरो कार्बन उत्सर्जन का लक्ष्य प्राप्त करेगा? क्वेश्चन नंबर 23 है, टेरी का विस्तृत रूप है।
क्वेश्चन नंबर 24 है, जैव ईंधन सेल क्या होता है? क्वेश्चन नंबर 25 है, पर्यावरण नैतिकता को परिभाषित कीजिए। क्वेश्चन नंबर 26 है, पर्यावरण संरक्षण कानून के तीन नाम बताइए। क्वेश्चन नंबर 27 है, प्रमुख पर्यावरणीय मुद्दों का वर्णन कीजिए। क्वेश्चन नंबर 28 है, भूविज्ञान को परिभाषित करें। क्वेश्चन नंबर 29 है, पृथ्वी की अधिकतम आयु क्या है? क्वेश्चन नंबर 30 है, सूचकांक जीवाश्म क्या है? इसके बाद क्वेश्चन नंबर टू है, जिसमें 20 लघुत्तरीय उप प्रश्न है। प्रत्येक प्रश्न के उत्तर हेतु आदर्श शब्द सीमा 50 शब्द या फिर 5 से 6 पंक्तियां हैं। सभी प्रश्न कंपलसरी हैं, हर एक क्वेश्चन पांच पांच नंबर। तो पहला क्वेश्चन है, एक मोटरसाइकिल चालक का द्रव्यमान मोटरसाइकिल के साथ 90 किलोग्राम है। गतिज ऊर्जा में वृद्धि की गणना करें यदि चाल 6.0 किलोमीटर प्रति घंटा से बढ़ाकर 12 किलोमीटर प्रति घंटा हो जाती है। क्वेश्चन नंबर दो है, ऊष्मा स्थानांतरण के तीन तरीके क्या हैं? क्वेश्चन नंबर तीन है, मिश्रण और यौगिक में तीन अंतर लिखिए। क्वेश्चन नंबर चार है, सक्रियता श्रेणी क्या है, समझाइए। क्वेश्चन नंबर फाइव है, श्वसन क्या है, जीवों में प्रमुख श्वसन अंग कौन से हैं? क्वेश्चन नंबर सिक्स है, स्तनधारी के वृषण पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए। क्वेश्चन नंबर सेवन है, कंप्यूटर के इनपुट और आउटपुट डिवाइस का क्या कार्य होता है? प्रत्येक प्रकार के डिवाइस के दो दो उदाहरण लिखिए। क्वेश्चन नंबर एट है, डिजी लॉकर उपयोग करने से नागरिकों को क्या लाभ है? क्वेश्चन नंबर नाइन है, श्याम के पिता की आयु श्याम की आयु के तीन गुने से पांच वर्ष अधिक है। श्याम के पिता की आयु सैतालीस वर्ष है। श्याम की आयु ज्ञात कीजिए। क्वेश्चन नंबर टेन है, दो खिलाड़ी सीता और गीता टेबल टेनिस का मैच खेलती हैं। यह ज्ञात है कि सीता द्वारा मैच जीतने की प्रायिकता 0.59 है। गीता के मैच जीतने की क्या प्रायिकता है? क्वेश्चन नंबर इलेवन है, भारत सरकार के आयुष्मान भारत कार्यक्रम की संक्षिप्त व्याख्या करें। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है, भारत के परिवार नियोजन कार्यक्रम की संक्षिप्त व्याख्या करें। क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, क्लोनिंग क्या है, संक्षेप में समझाइए। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, भूस्थिर उपग्रह का संक्षेप में वर्णन कीजिए। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है, ऊर्जा संकट के पीछे प्रमुख कारण क्या है? क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन है, पवन ऊर्जा संयंत्र की स्थापना के समय पवन की प्रकृति को प्रभावित करने वाले कारक क्या हैं? क्वेश्चन नंबर सेवनटीन है, ऊर्जा सब्सिडी की अवधारणा स्पष्ट करें तथा प्राकृतिक पारिस्थितिकी तंत्र का उदाहरण दें। क्वेश्चन नंबर एटीन है, पारंपरिक जल प्रदूषण को नियंत्रित करने वाली नीति की व्याख्या करें। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन है, अवदलनी कायांतरण क्या है? क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी है, तेलीय जाल को परिभाषित कीजिए। क्वेश्चन नंबर तीन है, इस प्रश्न में दस दीर्घोत्तरीय प्रश्न है। प्रत्येक प्रश्न 200 शब्द के होने चाहिए। सभी प्रश्न कंपलसरी हैं। हर एक क्वेश्चन ग्यारह ग्यारह नंबर के हैं। पहला क्वेश्चन है, एंट्रोपी को विस्तार से परिभाषित करें।
दूसरा क्वेश्चन है, पीएच स्केल को विस्तार से समझाइए। तीसरा क्वेश्चन है, थायराइड ग्रंथि की संरचना, उसके हार्मोन तथा संबंधित विकारों का वर्णन कीजिए। क्वेश्चन नंबर फोर है, कंप्यूटर में भाषा अनुवादक लैंग्वेज ट्रांसलेटर्स क्यों आवश्यक है? कंप्यूटिंग सिस्टम में अनुवादकों के विभिन्न प्रकार क्या है? क्वेश्चन नंबर फाइव है, दो अंकों वाली एक संख्या के दोनों अंकों में तीन का अंतर है। इस संख्या में इसके अंकों को बदलकर प्राप्त संख्या को जोड़ने पर एक प्राप्त होता है। मूल संख्या क्या होगी? क्वेश्चन नंबर सिक्स है, राष्ट्रीय टीकाकरण कार्यक्रम का तालिकावत ब्यौरा प्रस्तुत करें। क्वेश्चन नंबर सेवन है, जैव प्रौद्योगिकी का स्वास्थ्य के क्षेत्र में उपयोग बताइए। क्वेश्चन नंबर एट है, मध्य प्रदेश नवीकरणीय ऊर्जा नीति 2022 की परिकल्पना एवं उद्देश्य लिखिए। क्वेश्चन नंबर नाइन है, भारत के संदर्भ में पर्यावरणीय शिक्षा एवं जागरूकता कार्यक्रमों का विवरण दें। क्वेश्चन नंबर टेन है, प्रारंभिक अवसादी संरचनाओं का विस्तार से वर्णन कीजिए। तो यहाँ पर हमारे सभी क्वेश्चन कंप्लीट होते हैं। ये क्वेश्चन आप सभी के तैयारी प्रिपरेशन के अकॉर्डिंग किस तरीके से रहे हैं, हमें कमेंट के माध्यम से जरूर बताएं।